तो अभी बात करेंगे सिंह लगन वालों के लिए नवंबर का जो अभी महीना आ रहा है ये किस प्रकार से बीतने वाला है, कौन-कौन से ऐसे इवेंट्स, कौन-कौन से ऐसी स्थितियाँ, परिस्थितियाँ करियर को लेकर, फाइनेंस को लेकर आपके सामने आने वाली हैं जहाँ आप फायदा उठा सकते हो। तो सबसे पहले हम देखेंगे गोचर को, गोचर के हिसाब से फिर हम यहाँ आगे बढ़ेंगे। तो गोचर में जहाँ तक हम बात करें, सबसे पहले सूर्य को देखते हैं। 17 नवंबर तक सूर्य का गोचर तुला में है, इसके बाद इनका प्रवेश वृश्चिक राशि में होगा। बुध 6 नवंबर से वृश्चिक में आएंगे और 27 नवंबर को फिर से चेंज होकर धनु राशि में चले जाएंगे। शुक्र 3 नवंबर से कन्या में प्रवेश करेंगे और उसके बाद 30 नवंबर से तुला राशि में चले जाएंगे। मंगल तुला राशि में गोचर करेंगे और 16 नवंबर से वृश्चिक राशि में प्रवेश कर जाएंगे। गुरु अभी मेष में वक्री होकर गोचर कर रहे हैं, शनि कुंभ में गोचर कर रहे हैं और 4 नवंबर के बाद ये मार्गी हो जाएंगे। चंद्रमा 1 नवंबर को मिथुन राशि में गोचर करते हुए आप लोगों को दिखेंगे। Rahu मीन में और Ketu कन्या में गोचर कर रहे हैं। इन्होंने रिसेंटली अपना राशि परिवर्तन किया है। तो यहाँ पे अब इस गोचर का जो प्रभाव है वो आपको क्या देखने को मिल सकता है। यहाँ पे देखिए आपके लग्नेश सर्वप्रथम सूर्य हैं और सूर्य के गोचर को हम लोग अगर देखें तो सूर्य का गोचर बेहद खास है। सूर्य नीच की स्थिति में आ रहे हैं, तीसरे भाव में जा रहे हैं, तुला राशि में रहने वाले हैं। तो भाई बहनों के साथ किसी भी प्रकार का मनमुटाव मोल मत लीजिएगा, अपना एफर्ट ज़्यादा से ज़्यादा लगाइएगा। यहाँ पे आपकी आक्रामकता बढ़ने के चांसेस हैं। आपको अपनी जो एबिलिटी है, अपनी जो क्षमता है उसके ऊपर बहुत ज़्यादा बिलीव होगा, कभी-कभी बहुत ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंस भी रहेगा। लेकिन ये स्थिति आपको रिस्क में डाल सकती है, काफ़ी ज़्यादा आप रिस्क ले सकते हो। लेकिन देखा जाए तो ये स्थिति आपके काम करने के तरीके को बदलेगी और काफ़ी ज़्यादा मेहनत आप लोग करेंगे इस महीने में। स्पेशली जो मेहनत होगी आपकी 17 नवंबर तक काफ़ी ज़्यादा मेहनत दिखेगी। और ऐसे में किसी कार्य को मैनेज करना हो, किसी कार्य का प्रबंधन करना हो और, और भी कोई ऐसा काम करना हो, डेली रूटीन को लेकर कोई ऐसा काम करना हो, तो उसमें आप अच्छा कर सकते हो। तीसरे भाव में सूर्य का नीच का होना और फिर मंगल का भी साथ होना, भाइयों के साथ अगर कोई पुराना विवाद है तो उससे बचें। साथ ही पड़ोसी रिश्तेदारों के साथ भी किसी भी प्रकार का विवाद मोल ना लें, बल्कि सूर्य की इस एनर्जी को आप सही दिशा में इस्तेमाल करें तो ज़्यादा बेहतर है। फिर सूर्य यहाँ से आपके नाइन्थ हाउस को देखेंगे। नाइन्थ हाउस को देखने की वजह से उच्च शिक्षा के लिए कुछ आप प्लानिंग कर सकते हो, कोई यात्रा के लिए प्लान कर सकते हो, कोई लंबी दूरी की यात्रा हो सकती है और छोटी दूरी की यात्राएं इस दौरान आपको काफ़ी देखने को मिल सकती हैं। तो एक तरीके से आप इस मंथ में काफ़ी बिजी रहने वाले हो और देखा जाए तो ये स्थिति में काफ़ी ज़्यादा एक, एक बिजीएस्ट लाइफ आपकी रहने वाली है इस मंथ के स्टार्टिंग से ही। तो यहाँ पे कुछ हद तक आपको खुद पे कंट्रोल रखना है, अपनी भावनाओं पे कंट्रोल रखना है। शारीरिक रूप से आप काफ़ी सुदृढ़ होंगे, अगर कोई दिक्कत आपको चल रही है शारीरिक रूप से तो वहाँ पे एक अच्छा रिलीफ आपको देखने को मिल सकता है। साथ ही ज़्यादा से ज़्यादा काम करना, ज़्यादा से ज़्यादा जोखिम उठाने को इस मंथ में आप देख सकते हो।
फिर सूर्य यहाँ से आगे बढ़ेंगे और वृश्चिक राशि में प्रवेश कर जाएंगे। वृश्चिक राशि में जो सूर्य का प्रवेश होगा वो ज़्यादा अच्छा होगा आप लोगों के लिए, ये आपके कार्य क्षेत्र के लिए अच्छा साबित होगा। साथ ही देखा जाए तो घर को भी आप काफ़ी डोमिनेट करोगे, घर की परिस्थितियों में अपना एक महत्वपूर्ण हाथ आप रखेंगे। यहाँ पे देखा जाए तो सूर्य और बुध का भी यहाँ फिर युति बन रहा है, जो कार्य क्षेत्र के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी स्थिति बन सकती है। साथ ही फाइनेंशियल मैटर्स में भी यहाँ पर आपको बहुत बड़ी सक्सेस मिल सकती है। तो सूर्य और बुध का फोर्थ हाउस में आना कुछ हद तक परिवार के साथ आपको जोड़कर रखेगा, आपको पैतृक संपत्ति से फायदा हो सकता है, पिता से विशेष मदद मिल सकती है, हालांकि कुछ हद तक मनमुटाव जरूर रहेंगे। फिर परिवार को कभी-कभी आप बहुत ज़्यादा प्रेशराइज कर सकते हो या परिवार को किसी बात के लिए दबाने की कोशिश कर सकते हो। यहाँ पे आपको एक बात ध्यान रखना है, परिवार के सदस्यों के साथ किसी भी प्रकार का मनमुटाव हो तो मनमुटाव आप दूर जरूर रखें, वरना आपको काफी दिक्कतें आ सकती हैं। फिर सूर्य का फोर्थ हाउस में आना यानी घर के कार्यों पर ज्यादा फोकस रखना, तो इस केस में ये भी हो सकता है कि आप कोई प्रॉपर्टी का लेन देन कर रहे हो या घर के लिए कोई और प्लान कर रहे हो तो वहां पे थोड़ा फोकस ज्यादा रख सकते हो। साथ ही साथ आपकी जो एक्सपेक्टेशन है किसी भी प्रकार के रिश्ते में, भले ही वो आपके भाई बहनों के साथ का रिश्ता है, पड़ोसियों से रिश्ता है, घर परिवार के लोगों से रिश्ता है, वहां पे थोड़ा सा कंट्रोल जरूर करना होगा। फिर सूर्य बुध दोनों का ही क्योंकि एस्पेक्ट जाएगा टेंथ हाउस पे, टेंथ हाउस पे होने से यहाँ कार्य क्षेत्र के लिए काफी ज्यादा मजबूत स्थिति दिखती है। फिर हम यहाँ बुध को लेंगे। बुध आपकी कुंडली में दोनों जो धन वाले स्थान है, ग्यारहवां भाव और सेकंड हाउस, उनके लॉर्ड हैं और बुध की स्थिति बेहद खास रहने वाली है क्योंकि 6 नवंबर से ये वृश्चिक में आ जाएंगे। तो वृश्चिक राशि में इनका गोचर आपके कार्य क्षेत्र के लिए काफी अच्छा रहेगा, धन संबंधी स्थितियों के लिए काफी अच्छा रहेगा। देखा जाए तो कुछ नई प्लानिंग आप कर सकते हो, अपने घर के लिए कुछ नई प्लानिंग कर सकते हो, साथ ही साथ आप अपने कार्य क्षेत्र में कोई बड़ा निर्णय इस दौरान ले सकते हो। आपके लिए कार्य क्षेत्र में कोई भी बड़ा परिवर्तन करना, अपना स्थान परिवर्तन करना या फिर कोई भी बड़ा निर्णय लेना बहुत ज्यादा अच्छा रहेगा, बहुत ज्यादा आपके लिए फेवरेबल रहेगा। बुध का यहाँ आना थोड़ा सा ज्यादा टॉकेटिव बिहेव दिखाता है, परिवार के सदस्यों के साथ ज्यादा तर्क वितर्क को दिखाता है और पारिवारिक जीवन में कोई भी प्रकार की आपको अगर दिक्कत चल रही है, आपको कोई ऐसा डिसीजन लेना है, क्विकली डिसीजन लेना है या किसी स्थिति को मैनेज करना है, तो उन सब में बुध आपकी सहायता करने वाले हैं। उसके बाद बुध धनु राशि में चले जाएंगे इस मंथ के एंड में, तो उसकी चर्चा हम अगले महीने के वीडियो में वैसे करेंगे, लेकिन इस मंथ का बुध का गोचर आपको ऑलमोस्ट अच्छे ही रिजल्ट देगा। फिर यहाँ बुध का होना यह भी दिखाता है कि परिवार के सदस्यों से आपको धन संपत्ति में काफी मदद मिल सकती है। फिर हम देखेंगे शुक्र को। शुक्र आपकी कुंडली में तृतीय और आपके टेंथ लॉर्ड है। शुक्र की जो स्थिति है गोचर में वो भी आपके लिए काफी महत्वपूर्ण हो जाती है क्योंकि आपके कार्य क्षेत्र पर सीधा-सीधा असर पड़ता है शुक्र के गोचर का।
अब शुक्र जो है वो यहाँ कन्या राशि में गोचर कर रहे हैं और 30 नवंबर के बाद इनका गोचर चेंज होगा, अपनी स्वराशि में जाएंगे। लेकिन Ketu के साथ इनका होना कुछ हद तक आपको आपके जीवन साथी के साथ रिलेशनशिप में, लग्जरी लाइफ में कमी को दिखा सकता है। तो यहाँ पे एक ज़्यादा एक्सपेक्टेशन कहीं ना कहीं रखना आपके लिए अच्छा नहीं साबित होगा। और देखा जाए तो पारिवारिक जो माहौल है वो भी कभी-कभी आपको बहुत ज़्यादा डिटेच करेगा। परिवार के साथ कभी-कभी आप संतुष्ट नहीं होंगे इस दौरान। तो ज़्यादा से ज़्यादा फोकस कीजिएगा एक नॉर्मल, एक सिंपल लाइफ पे, ज़्यादा एक्सपेक्टेशन ना रखिएगा और परिवार के सदस्यों के साथ अच्छा बिहेव कीजिएगा। साथ ही धन संबंधी मामलों में कुछ बड़े बदलाव सामने आ सकते हैं या धन संबंधी मामलों में आपको कुछ महत्वपूर्ण निर्णय लेने पड़ सकते हैं खुद के बल पे। साथ ही हो सकता है कि लग्जरी से आपका थोड़ा मोह भंग हो, लग्जरी से आपका ध्यान हटे और आपको लग रहा है कि चीज़ें आपके एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंग नहीं चल पा रही, आपकी फैमिली के जो नीड्स हैं वो आप पूरी नहीं कर पा रहे, कहीं ना कहीं कोई ना कोई दिक्कत आ रही है, कोई ना कोई रुकावट आ रही है। तो ये एक धन की कमी या लग्जरी लाइफ होते हुए भी आपको काफ़ी ज़्यादा इस तरह की दिक्कत फील होगी। फिर यहाँ धन का लॉस भी होगा आपको, यानी धन का लॉस होने का मतलब आपके हाथ में पैसा जो आएगा एकदम से खर्च हो जाएगा, पैसा आपके हाथ में रुकेगा नहीं। तो ये एक बड़ी दिक्कत आपको सामने आ सकती है। फिर रिश्तों के हिसाब से भी शुक्र को देखा जाए तो रिलेशनशिप में बहुत ज़्यादा असंतुष्टि, पार्टनर के साथ डिटेचमेंट जैसी स्थिति, तो ये एक बहुत ही डिफरेंट एंगल की तरफ आपकी लाइफ को लेकर जाता है। फिर शुक्र नीच का भी है। नीच का होने की वजह से आप बहुत ही ज़्यादा खर्चा करने वाले होंगे, आप कोई प्लान नहीं करेंगे पैसा खर्च करने के लिए, ना ही आप अपनी सेविंग के लिए कोई प्लान कर पाएंगे। तो यहाँ पारिवारिक मामलों में भी कुछ मतभेद दिखता है, पारिवारिक मामलों में भी एक खराब स्थिति देखने को मिल सकती है। उसके बाद हम यहाँ से आगे अगर बढ़ते हैं तो आगे हम देखेंगे मंगल को। तो मंगल का जो गोचर है, देखिए मंगल फोर्थ लॉर्ड और आपके नौवें घर के स्वामी, मंगल का गोचर बेहद खास है। वैसे तो मंगल सूर्य के साथ है, नीच के सूर्य के साथ, बट सूर्य जल्दी ही यहाँ से हट भी जाएंगे। तो मंगल का गोचर तुला में है, फिर 16 नवंबर से वो भी वृश्चिक में आ रहे हैं। तो इस केस में मंगल यहाँ आपको उतना बेटर रिजल्ट नहीं दे पाएंगे जब वो थर्ड हाउस में है, क्योंकि नीच का सूर्य साथ है तो ज़्यादा आक्रामक बनाएंगे, आपके रिश्ते बिगड़ेंगे, आपको काफ़ी जोखिम लेना पड़ सकता है या आप अपनी गलती कर देंगे किसी किसी कार्य में, बहुत जल्दी डिसीजन ले लेंगे, तो ये दिक्कतें आ सकती हैं। लेकिन उसके बाद मंगल अपने खुद के घर में आ जाएंगे। खुद के घर में मंगल का आना आपके लिए ज़्यादा फेवरेबल रहेगा। आपको अपने घर से दूर यात्रा करनी पड़ सकती है, घर से दूर कहीं जाना पड़ सकता है। लेकिन पहले वाली जो तुला वाली स्थिति है मंगल की, उसमें थोड़ा ज़्यादा सावधानी रखें। बाद में आपको इतना प्रॉब्लम नहीं होगा, लेकिन इस केस में बहुत ज़्यादा जोखिम से बचें। आप अपने रिलेटिव्स के साथ, भाई बहनों के साथ या जो भी आपके पड़ोसी हैं उनके साथ अच्छा संबंध रखें तो बेहतर रहेगा। आप अपने फिजिकल एक्टिविटीज़ पे ज़्यादा फोकस करें, आप अपने आप को ज़्यादा एक्टिवेट रखें। उसके बाद मंगल यहाँ से क्योंकि नाइन्थ हाउस को भी देख रहे हैं, तो नाइन्थ हाउस को भी एक स्पेशल एनर्जी मंगल यहाँ देने का काम कर रहे हैं।
तो आपके नाइन्थ हाउस से जुड़े हुए कार्यों में भी काफ़ी ज़्यादा तेजी आएगी। फिर मंगल अपने घर में आएंगे, फोर्थ हाउस में आएंगे। फोर्थ हाउस का मंगल एक तो प्रॉपर्टी संबंधी कार्य में आपको विशेष लाभ दे सकता है, हालांकि यहाँ भी थोड़ा मनमुटाव होना या पारिवारिक सदस्यों के साथ मतभेद होना तय है, लेकिन फिर भी उसके बाद मंगल क्योंकि आपके सेवन्थ हाउस को भी देखेंगे, यहाँ से सेवन्थ हाउस को देखने की वजह से थोड़ा सा पार्टनर के साथ मनमुटाव संभव है। और अगर बिजनेस चालू कर रखा है, बिजनेस में पार्टनरशिप कर रखी है, तो वहाँ भी कुछ हद तक कमियाँ देखने को मिल सकती हैं। फिर मंगल का यहाँ टेंथ हाउस पर जो एस्पेक्ट रहेगा, इसकी वजह से एक अच्छी फेवरेबल स्थिति आपको देखने को मिलेगी। इस कंडीशन में आप अपने जॉब के रिगार्डिंग कहीं लंबी दूरी की यात्रा कर सकते हो, जॉब में कुछ चेंजेस करने हैं कर सकते हो, साथ ही करियर को लेकर थोड़ा जोखिम भी उठा सकते हो। मंगल का फिर जो एस्पेक्ट जाएगा वो लाभ स्थान पर भी जाएगा। लाभ स्थान पर इनका एस्पेक्ट रहने से धन संबंधी मामलों के लिए, प्रॉपर्टी संबंधी मामलों के लिए मंगल का गोचर बेहद अच्छा रहने वाला है। उसके बाद हम लेते हैं यहाँ गुरु को। गुरु का गोचर देखिए, गुरु आपके पंचमेश और अष्टमेश हैं। गुरु का गोचर अभी नवम भाव में है। नवम भाव में होने का मतलब है संतान या अपनी खुद की एजुकेशन या हायर एजुकेशन के लिए विदेश जाना है अगर आपको, तो प्लान कर सकते हो। साथ ही साथ इस केस में बहुत ज़्यादा आध्यात्मिक जीवन आप जीने की कोशिश करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा टूर वगैरह करने की कोशिश करेंगे, बहुत कुछ नया सीखने को भी आपको मिलेगा। लेकिन फिलहाल गुरु वक्री हैं। वक्री गुरु होने से आपको कुछ नई प्लानिंग्स करनी है, वो आप इस समय कर सकते हो। आपको प्लानिंग करने के लिए काफ़ी बड़ा मौका मिल रहा है, काफ़ी अच्छा मौका मिल रहा है, पर्याप्त समय मिल रहा है। साथ ही साथ ये कुछ हद तक भाग्य को भी मजबूत करने का यहाँ गुरु काम करेंगे। जिन जातकों की कुंडली में गुरु वक्री स्थिति में है उनके लिए ज़्यादा बेटर रिजल्ट गुरु लेकर आने वाले हैं। साथ ही साथ कुछ ज़्यादा पूजा पाठ, आध्यात्मिक गतिविधियों की तरफ आपका रुझान रहेगा। इसके अलावा आपको अकल्ट से रिलेटेड काम, रिसर्च से रिलेटेड काम में एक विशेष सफलता इस मंथ के दौरान मिल सकती है। फिर हम बात करेंगे शनि की। शनि देखिए सिक्स्थ और सेवन्थ हाउस के स्वामी और सेवन्थ हाउस में शनि गोचर कर रहे हैं, लेकिन अभी ये मार्गी हो जाएंगे। मार्गी होने से यहाँ पर थोड़ा सा आपको कार्यों में डिले देखने को मिलेगा। जीवन साथी की सेहत खराब रह सकती है, जीवन साथी के साथ आपका मनमुटाव बढ़ सकता है। साथ ही कोई भी नया बिजनेस स्टार्ट करना हो आप लोगों को, इस समय आप स्टार्टिंग कर सकते हैं, लेकिन पार्टनरशिप थोड़ा अवॉइड करके चलिएगा। साथ ही एक स्पेशल कोई रूल या कोई भी ऐसा सिस्टम फॉलो करके चलिएगा। आपको अपना रूटीन पे ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान देना है, अपने पार्टनर के जो लाइफ है उस पर ज़्यादा फोकस करना है। साथ ही साथ आपकी मैरिड लाइफ को आपको अच्छे से निभाना पड़ेगा, आपकी जो ड्यूटीज़ हैं उनको निभाना पड़ेगा, वरना यहाँ थोड़ी दिक्कत आ सकती है आप लोगों को। साथ ही पार्टनर आपके ऊपर थोड़ा ज़्यादा हावी होने की कोशिश करेगा तो पार्टनर के साथ मतभेद होना तय है।
इसके अलावा कुछ हद तक आपको पब्लिक में ज़्यादा अच्छी इमेज देखने को मिलेगी, रेस्पेक्ट ज़्यादा देखने को मिलेगा। अगर आप राजनीति में हैं, पॉलिटिक्स में इंटरेस्टेड हैं, तो आपको यहाँ पर लोगों का जो समर्थन वो ज़्यादा मिल सकता है, लेकिन आपका जो बिहेव है वो काफ़ी इसमें मैटर करेगा, क्योंकि आप सूर्य का लगन है। सूर्य का लगन होने की वजह से काफ़ी ज़्यादा बोल सकते हैं ईगोइस्टिक पर्सन होते हैं आप लोग, तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा अपने बिहेव को लेके। और जो लोग अभी राजनीति में ज़्यादा रुचि ले रहे हैं उनको विशेष लाभ हो सकता है, लेकिन पार्टनर से ज़्यादा कुछ एक्सपेक्टेशन ना रखिएगा। इसके अलावा पार्टनर हालांकि आपको सपोर्ट करेगा, बट ओपिनियन डिफरेंस का यहाँ पे काफ़ी बड़ा रोल एक सामने आ सकता है आप लोगों के रिश्तों के बीच में। फिर हम यहाँ से आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं अब चंद्रमा के बारे में। चंद्रमा जो कि आपकी कुंडली में बारहवें घर के स्वामी है और इनका गोचर इस मंथ के स्टार्टिंग में शुरुआती तीन दिन तक लगभग मिथुन में रहेगा। तो इस दौरान आपको अगर विदेश से कोई इनकम हो रही हो, विदेश से आपको पैसे आते हो, तो बहुत अच्छी स्थिति है, फेवरेबल स्थिति है। फिर चंद्रमा अपने घर में जाएंगे। अपने घर में चंद्रमा के जाने से कुछ हद तक कुछ सडन मोमेंट ऐसे आ सकते हैं आपकी लाइफ में जहाँ पर बहुत बड़ा कोई खर्चा हो गया, बहुत बड़ा कोई डैमेज हो गया, या मानसिक रूप से स्थिति ठीक नहीं है, मानसिक रूप से काफ़ी ज़्यादा कष्ट है आपको, या डिप्रेशन, एंग्जाइटी, ये सब देखने को मिल सकता है। फिर चंद्रमा आएंगे आपके लगन में। लगन में चंद्रमा का आना ज़्यादा अच्छा रहेगा, उन जातकों के लिए भी ज़्यादा अच्छा रहेगा जो विदेश में सेटल होना चाहते हैं या विदेश जाना चाहते हैं। साथ ही यहाँ का जो चंद्रमा रहेगा थोड़ा सा डिसीजन मेकिंग में ज़्यादा आपको ओवर थिंक करवाएगा और इमोशनल काफ़ी ज़्यादा बनाएगा, और क्रिएटिविटी के हिसाब से भी ये चंद्रमा काफ़ी अच्छा है। तो कुछ इस तरह की चंद्रमा के रिजल्ट रहेंगे। फिर Rahu Ketu की अगर हम बात करें तो Rahu और Ketu दोनों ही अपनी राशि क्योंकि बदल चुके हैं, तो इस केस में थोड़ा सा अपने ससुराल पक्ष से ज़्यादा सावधान रहने की जरूरत है। अगर आप अकल्ट में या रिसर्च में कोई कार्य कर रहे हैं तो इन फील्ड में आपको विशेष मदद Rahu दे सकते हैं। साथ ही अपने रिलेशनशिप को लेकर थोड़ा ज़्यादा सावधानी रखने की जरूरत है। तो अब हम आगे बढ़ जाते हैं और देख लेते हैं आपके लिए कौन-कौन से अच्छे दिन और कौन-कौन से खराब दिन इस मंथ में निकल के आने वाले हैं। देखा जाए तो सबसे पहले अच्छे दिनों की अगर हम बात करें एक से तीन तारीख तक, फिर छः से आठ और सोलह और सत्रह, ये दिन आपके लिए बेहद अच्छे रहने वाले हैं। अगर आपका कोई काम नहीं बन रहा हो या कोई काम हो सकता है जिसमें बहुत ज़्यादा रुकावटें आ रही हो, बहुत ज़्यादा परेशानी आपको हो रही हो, तो इन दिनों में उन कार्यों को प्लान कर सकते हो। उसके बाद हम देखेंगे कुछ खराब दिनों को। खराब दिनों में आपको ज़्यादातर मेंटल टेंशन होना या काम समय पर नहीं बनना, इस प्रकार की दिक्कतें आ सकती है, जिनमें से सबसे पहले चंद्रमा जब मकर राशि में गोचर करेंगे अट्ठारह और उन्नीस को, इस दौरान आपको मानसिक रूप से चिंता बहुत ज़्यादा रहेगी, किसी से विवाद मोल ना ले, साथ ही अपने वर्क प्लेस पे एक अच्छी स्थिति को आप मेंटेन रखें, अपने कलीग्स के साथ अच्छा बिहेव करें। साथ ही अगर पुराना कोई केस मुकदमा या कोई ऐसी स्थिति चल रही है तो वो आपको ज़्यादा परेशान कर सकती है। साथ ही पैसे का लेन देन बिल्कुल ना करें। चंद्रमा का गोचर जब मीन में होगा बाईस और तेईस को, बाईस और तेईस को ये स्थिति में आपको काफ़ी ज़्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। मानसिक अवसाद की स्थिति या मन में बहुत ज़्यादा भय होना, इस प्रकार की स्थितियां देखने को मिल सकती हैं।
बाईस और तेईस को आपको सडनली कहीं ना कहीं से पैसे आने के चांसेस हैं, कोई बड़ा प्रॉफिट होना या अचानक से धन की व्यवस्था होने के चांसेस हैं। फिर चंद्रमा का गोचर जब अपनी खुद की राशि कर्क में होगा, चार और पाँच को कोई भी बड़ा डिसीजन लेने के लिए समय अच्छा नहीं है। नींद आपकी डिस्टर्ब होगी, आपका रूटीन काफ़ी डिस्टर्ब होगा और आपकी डेली लाइफ को लेकर कुछ मेजर दिक्कतें आप लोगों को आ सकती हैं। तो ये कुछ खराब दिन है जिनमें से ओनली आपको छः दिन ज़्यादा ध्यान रखना है और बाकी के जो यहाँ अच्छे दिन निकल के आ रहे हैं उन दिनों में आप एकदम रेगुलरली अपने कार्य कर सकते हो। तो फिलहाल वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।